कैसे हो भाई लोग उमीद करता हूँ अच्छे ही होगे दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी एप के बारे मताऊँगा जीने देखने के बाद आपको सच में बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है दोस्तो ये एक basically एक music player app है बट इससे पहले आपने ऐसा music player app कभी नहीं देखा होगा कमाल का feature से है और बहुत ही best app है तो इस वीडियो में मैं इसी के बारे में बताऊँगा और उसके all about performance और उसके features के बारे में आपको इस वीडियो में बताऊँगा तो इस वीडियो कोई से भी skip मत किजिएगा और मैं अंत में ये भी बताऊँगा कि ये एप आपको कहाँ पे आसानी से मिल सकता है तो प्लीज इस वीडियो को last तक चरूर देखिएगा तो नमसकार दोस्तों मेरा नाम हैंकीत और स्वागा थे आप सभी क्या हमारी यूट्यूग चैनल में वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक हमारी यूट्यूग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चलिए इसे आपको ओपन करते हैं और इसके बारे में जान लेते हैं तो जैसे यह आप ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर आपके जितने भी नीचे गाने होगे यहाँ पर सूप कर दी जाएंगे और नीचे आप एक गूल तरह का डबब प्ले का ओप्सन देख रहे होगे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आप गाना जो है वहाँ आप पहुँचाएंगे यहां पे आप गाना प्ले कर सकते हैं और यहां से जब आप ऐसे slide करेंगे ऐसे यहां corner पे click करेंगे तो यहां पे आपको आपके mobile में जितने भी गाने होंगे यहां पे slow कर दी जाएंगे और आप चाहें तो गाना को play कर सकते हैं गाना बसता रहेगा और आप यहां से स्क्रोल करके आप देख सकते हैं जितने भी गाने जो भी आप कामन करो आप प्ले करके सुन सकते हैं चलिए अब इसके features के बारें बात करते हैं यहां पे दूस्तों एक और option है तो यहां पे आप पहले option पे जब क्लिक करेंगे तो यहां पे आपको इकलाइजर मिल जाएगा, यहां पे आप जिस भी एकलाइजर में आप मेंटेन करना चाहते हैं, यहां पे आप किलिक करके, मेंटेन कर सकते हैं, आप DJ like, bass भी बढ़ा सकते हैं, यहां पे आपको बहुत सी अप्षन मिल जाता है, bass booster, virtualizer, loudness, यह सारी चीज़ आपको यहां पे म लगा सकतें है कि आपa it네 निटे तक गाना को सुंना चाहते हैं और नीचे दिखते हैं दोस्तू कि यहां पे शेटिंग का option मिल जाता है और setting में है नाव प्लेंग स्क्रेन यहाँ है शेक सफल है यहां पर इसको पूज अन्वी नफ्न हा तो दोस्तो theme change के निखले सबसे पर हम लोग क्या करना होगा बैक जा रहा हुआ तो हमें बैक चलते हैं और यहां पे click करना है उपर के corner पर यहां पर click करते ही आपके साफने theme का option आजाएगा तो दूस्ते यहां पे बहुत आपको theme मिल जाएंगे और आप अलग से लगाना चाहते हैं अपने file से अपने mobile से download करके रखो यहां फिर आप अपना picture लगाना चाहते हैं तो यहां पे आप click करके लगा सकते हैं और इधर भी बहुत interesting theme है जो कि आप इसमें यूज कर सकते हैं कमाल का फीचर दोस्तो अगर आप इस एप का इस्तमाल करते हैं तो एक बहुत ही अलग फील होता है और बहुत ही बढ़िया लगता है मुवाईल को बहुत ही ज़्यादा एट्रेक्टिव बना देता है तो इस एप को आप एक बढ़ ट्राई जरूर कीज़ेगा ये फ्री वर्जन एप विल्कुर आफ कोस्ट एक बी रुप्य आपको नहीं देना पड़ेगा अगर आप इसका पीड वर्जन लेना चाहते हैं तो वो भी आप आसानी से ले सकते हैं तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट में जरूर बतेगा और अपने दोस्तों के पास भी सियाज जरूर कीज़ेगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कोना बिल्कुल भी मत बुलेगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जाहिंद